Very good evening friends, welcome you all on this channel Share Bazaar Dot Com. Basically guys मैं आपको बताना चाहता हूँ कि यूट्यूब पर रिसेंटली मैंने एक वीडियो देखा था जो कि बेसिकली वीडियो नहीं था, एक प्रमोशन था। जैसे कि मैं आपको बता सकता हूं कि उस प्रमोशन में काफ़ी चीज़ें बताई जा रही थी एक शेयर के रिलेटेड। साथ ही गाइस वहां पर जो व्यूज थे वो लैक्स में चले गए थे। यानी कि किसी एक शेयर के बारे में गाइज आपको अगर मैं बताऊं, अगर आपको कोई एक वीडियो देखते हैं और उससे लोग इंस्पायर होते हैं या फिर उसको लोग फॉलो करते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि वो किस तरीके से आने वाले टाइम पर उस चीज से रिलेटेड कितना इम्पैक्ट करता है। मार्केटिंग स्ट्रेटजी से ही अगर मैं गाइज आपको बताऊं, सपोज करिए आप कोई एक प्रोडक्ट को सेल करना चाहते हो, ठीक है, और आपने उसकी जो है एडवर्टीजमेंट कर रखी है, तो आप मुझे बताइए क्या आपको लगता है कि एडवर्टीजमेंट से उस चीज पे परचेज पे कोई इफेक्ट पड़ेगा? तो आपका आंसर होगा यस। तो बेसिकली गाइस ऐसा ही कुछ हुआ इस शेयर के साथ में भी। तो मैं इस शेयर का नाम बताऊंगा आपको, सारी चीजें बताऊंगा कि आखिर मैं कौन से शेयर की बात कर रहा हूं, सारी चीजों के बारे में डिस्कस करूंगा। तो बेसिकली क्या हुआ गाइस, उस स्टॉक का जो प्राइस था उस टाइम पर दस रुपए का था और उसमें जो टारगेट प्राइस दिखाई जा रहे थे वो साढ़े सात सौ रुपए के दिखाई जा रहे थे। तो हुआ क्या गाइस, स्टॉक ने काफी ज्यादा जो है दस रुपए से स्टार्ट ट्रेड करना स्टार्ट किया, दस से बारह, बारह से पंद्रह, पंद्रह से बीस, बीस से पच्चीस पहुंचा। और वहां पर जो एक बहुत ही बेहतरीन तरीके की एक स्टोरी भी बताई गई थी उस शेयर के बारे में कि किस तरीके से उसका जो प्रॉफिट है, उसका जो फंडामेंटल है, टेक्निकल है, ये सारी चीजों को बहुत ही एक अच्छे तरीके से मैथमेटिक कैलकुलेशन के साथ दिखाया गया था। तो आखिर ऐसा क्या हुआ उस स्टॉक के साथ में, तो ये सारी चीजें मैं बताऊंगा और ये वीडियो उनके लिए काफी इंपॉर्टेंट होने वाली है जो दोस्तों पेनी स्टॉक पर सबसे ज्यादा नजर रखते हैं। तो बेसिकली गाइज मैं बता दूं, वहां पर जो है एक कंपनी थी जो कि जापानीज कंपनी थी, डाइजो इवास्की कंपनी, जिसके साथ में वो कंपनी जो है टाई अप करने वाली थी। और उनका जो गाइज मिशन था कि उनका जो एक पौधा है जो कि जापान में जिसको उगाने में लगभग चार साल लगते हैं, वहां इंडिया में वो एक साल में कर पाएंगे। और उनका जो प्रॉफिट था गाइज वो अप्रोक्सीमेटली फाइव थाउजेंड परसेंटेज का था। यानी कि अगर आप कोई एक चीज को सौ रुपए में बेच रहे हैं तो वहां पर जो है वो अप्रोक्सीमेटली पांच सौ रुपए में बिक रहा था। तो बेसिकली गाइस कौन कंपनी ऐसी कंपनी के साथ डील नहीं करना चाहेगा, करेक्ट। तो ये सारी चीजें उस शेयर में जो है बताई जा रही थी।
तो बेसिकली गाइस उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर आप उन लोगों में से जिनको स्टॉक रिलेटेड काफी ज्यादा क्वेरी रहती है और आपको जो है कोई मार्गदर्शन नहीं मिल पाता है, तो मैं आपको बता सकता हूं आप मेरे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो Share Bazaar Dot Com. और अगर आप यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हो तो आप चैनल को तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, ताकि आपको इसी तरीके से रेगुलर अपडेट मिलता रहे और आप कभी भी किसी भी पेनी स्टॉक्स की नजर में आए और आप, अ, नहीं फंसे तो इसके लिए मैं आपसे रिकमेंड करूंगा आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको कोई भी डाउट हो आप हमसे डायरेक्टली पूछ लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए दोस्तों आगे बात करते हैं। तो गाइस मैं यहां पर बात करने वाला हूं elegant floriculture agrotech India limited share के बारे में। बेसिकली गाइस इस शेयर के बारे में क्या है कि ये जो कंपनी है गाइस वो प्लांट में वर्क करती है। तो जो जापानीज की कंपनी थी उनके साथ में ये जो है टाई अप करने की खबरें आई थी, बता रहे थे उस वीडियो में, लेकिन गाइस मैंने उस पर पूरी रिसर्च किया था और सब कुछ आइडेंटिफाई किया था कि ऐसा है या नहीं, और मैंने उसके ऊपर पूरी वीडियो बनाई थी। अगर आप लोगों ने देखी होगी तो गाइस आप लोग तभी समझ चुके होंगे, और अगर आपने नहीं देखी, आपने मिस किया, तो गाइस ये आपके लिए अच्छी खबर नहीं है, क्योंकि गाइस मैं ऐसी ही वीडियो पे ज्यादा नजर रखता हूं जिनमें लोगों का पैसा फंसा होता है या पैसा फंसने वाला होता है। तो गाइस इसीलिए मैं आपको बताना चाहता हूं कि ये जो शेयर था गाइस एलिगेंट का, वो एक टाइम पर काफी हाई प्राइस पर पहुंच गया था। जैसा कि मैंने इसके रिसर्च करी, इसके फंडामेंटल देखे, टेक्निकल देखे, तो गाइस यहाँ पर मुझे कंपनी का कुछ नहीं दिखा, क्योंकि गाइस यहाँ पे लैक्स में भी उनका जो है, अ, प्रॉफिट नहीं हो रहा था, ना करोड़ में। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूंगा गाइस कंपनी का फंडामेंटल एनालिसिस इतना अच्छा नहीं था। तो मैंने सोचा हो सकता है कि गाइस इनकी जो डील होने वाली है उससे का फर्क पड़ने वाला हो आने वाले टाइम पे, लेकिन गाइस वो डील भी इतनी कंफर्म नहीं थी, क्योंकि गूगल पे मैंने सारा कुछ देखा था, उनकी वेबसाइट्स पे मैंने सारा कुछ चीजें देखा था और मैंने उसके ऊपर फिर वीडियो भी बनाया था। तो मैं उसके बाद गाइज आपको बताना चाहता हूं कि जब इस स्टॉक के बारे में मैंने अपने, अ, चैनल पर वीडियो बनाया, उस टाइम पे जो ये शेयर था वो साठ रुपए के करीब ट्रेड कर रहा था। तो जब मैंने आपको ये खबर दिया तो गाइज उस टाइम पर शेयर पे लोअर सर्किट लगना स्टार्ट हुआ था और मैंने खबरदार किया था इस शेयर के रिगार्डिंग में। और गाइज आज आप देख सकते हो इस शेयर में बाईस पॉइंट पंद्रह रुपए पे पहुंच चुका है। कंटिन्यूअसली लोअर सर्किट लगा गाइज, यहां पर आप देख सकते हो, आपकी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। तो गाइज मैं आपको रिकमेंड करूंगा कभी भी आप किसी भी स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं तो फंडामेंटल एनालिसिस, टेक्निकल एनालिसिस और उनका आने वाला फ्यूचर, इन सब चीजों के बारे में पूरी नॉलेज रखें, तभी आप किसी स्टॉक में जो इन्वेस्ट करें, ताकि आपको जो किसी भी तरीके की हानि ना पहुंचे। तो बेसिकली गाइस जब ये प्रमोशन स्टार्ट हुआ था तो ये स्टॉक अप्रोक्सीमेटली दस से पंद्रह रुपए के करीब था और ये स्टॉक काफी अच्छा गया, इकसठ रुपए तक पहुंचा, चालीस, तीस, पचास। लेकिन गाइस यहाँ पर बाइंग तो सबने किया होगा ना। और जब से लोअर सर्किट लग रहा है गाइस, तो मैं आपको बता दूं जब भी लोअर सर्किट लगता है तो शेयर को बेचने में काफी ज्यादा दिक्कत होती है। तो गाइस जिन लोगों ने स्टार्टिंग में लगा रखे हैं वो तो गाइस काफी अच्छा अपना मुनाफा बना चुके होंगे, लेकिन जो गाइस बेचारे जो रिटेल इन्वेस्टर होते हैं वो फंस जाते हैं। तो गाइस मैं आपको रिकमेंड करूंगा कभी भी किसी भी पेनी स्टॉक्स में ना फंसें।
साथ ही गाइस मैं आपको बता दूंगा कि इसके पीछे का रीजन क्या है। सपोज करिएगा गाइस आपने कोई एडवर्टीजमेंट चलाया, ठीक है, लैक्स ऑफ लोग जो है वो एडवर्टीजमेंट को देख रहे हैं और वो उस स्टॉक में इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो गाइस जब पैसा बढ़ेगा तो वॉल्यूम बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा तो गाइस प्राइस बढ़ेगी, तो प्राइस बढ़ेगी तो गाइस स्टॉक भी रेज होगा। तो वही सीन हुआ यहाँ पर सप्लाई और डिमांड का गाइस आप सभी को जो है पता होगा, तो वही जो है सीन हुआ यहाँ पर। तो गाइस बेसिकली ये एक पंप एंड डंप स्कीम थी, पंप हुआ डंप हुआ। तो गाइस अगर आपको आगे से इस तरीके की स्कीम में नहीं फंसना है तो आपको जो है बिल्कुल खबरदार रहना है। तो गाइस इसके ऊपर भी काफी ज्यादा चर्चाएं रहती है कि गाइस कि किस तरीके से इन स्टॉक्स पे बचा जाए। तो बेसिकली गाइस मैं यहाँ पर आपको एक ही चीज बताना चाहूंगा कि कभी भी इस तरीके की खबरें आती है तो उस पर आप बिलीव ना करें। आपको जो है सबसे ज्यादा सतर्क रहना है ऐसे ही स्टॉक से, और फंडामेंटली और टेक्निकल एनालिसिस करना बिल्कुल मत भूलिए किसी भी स्टॉक्स का। तो आपको जो है क्वेरी है आप मुझसे पूछ सकते हो, कोई भी, मैं आपकी पूरी हेल्प करूंगा। साथ ही गाइस यहाँ पर जो कई सारे रूल्स एंड रेगुलेशन भी हैं इसके रिगार्डिंग में, अगर जो पकड़े जाते हैं उनको गाइस वहां पर प्रॉब्लम भी फेस करना पड़ता है, और जो बच जाते हैं गाइस वो जो है निकल जाते हैं। और कंपनी गाइस शेयर मार्केट में अप्रोक्सीमेटली 500 से ऊपर लिस्टेड है। तो गाइस सेबी भी जो है इस पर काफी ज्यादा नजर रखती है, लेकिन हर कंपनी पर नजर रखना गाइस पॉसिबल नहीं है। तो गाइस यहाँ पर आप समझ सकते हैं कि गाइस स्टॉक मार्केट जो एक फ्रॉड नहीं है, लेकिन बस वही है गाइस आपको जो है पूरा फंडामेंटल टेक्निकल एनालिसिस की तरह रहना है, ठीक है। और आपको जो है किसी भी यूट्यूब वेबसाइट या कोई भी आप कहीं से भी देख रहे हो उस पर बिल्कुल भरोसा नहीं करना है जब तक कि आपको जो है खुद से रिसर्च नहीं कर लेनी है। तो मैं आपको यहाँ पर गाइस बस यही गाइडेंस दूंगा कि अपनी रिसर्च करिए, अपने आप पर भरोसा रखिए, और पहले अगर आप कहीं पे वीडियो देख भी रहे हो तो उसको भी वेरीफाई करना बिल्कुल मत भूलिए। साथ ही गाइस ये वीडियो मैं आपके लिए एजुकेशनल पर्पज के लिए बनाया है। अगर आपको गाइस मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो गाइस आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। Thank you so much guys and have a nice day.